शांति बनाए रखने की शक्ति। जीवन में हर कोई अगर शांति बनाए रखने की शक्ति के बारे में सोचे तो उसका जीवन एक नई दिशा में बदल सकता है। शांति और संयम की शक्ति हर कठिनाई को आसानी से सामना करने की क्षमता देती है। यह वह सामर्थ्य है जो हमें कठिन परिस्थितियों में भी स्थिर और संतुष्ट बनाए रखता है। कहानी शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका एक सब्सक्राइब हमें और अच्छी वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक व्यक्ति जो शांति की शक्ति को समझता है वह हर कठिनाई को आसानी से पार कर सकता है और जीवन में सफलता की ओर अग्रसर हो सकता है। यह शक्ति हमें हर समय संयम बनाए रखने की सीख देती है। चाहे जीवन की कितनी भी मुश्किलें आ जाएं, हमें शांति और स्थिरता का ध्यान रखना चाहिए। इससे हम अपने आप को अधिक सकारात्मक, स्थिर और स्वस्थ महसूस करते हैं। जब हम शांति की शक्ति को अपनाते हैं तो हम अपने जीवन को एक नई दिशा में ले जाते हैं और सभी कठिनाइयों का सामना करने में सफल होते हैं। इस शक्ति को विकसित करने के लिए हमें अपने मन को नियंत्रित करने की अभ्यास करना चाहिए। हमें अपने भावनाओं और प्रतिक्रियाओं को नियंत्रित करना सीखना चाहिए ताकि हम किसी भी परिस्थिति में शांत और संतुष्ट रह सकें। यह हमें सच्चे स्वरूप में स्वतंत्र बनाता है और हमें अपने जीवन का नियंत्रण देता है। शांति बनाए रखने की शक्ति हमें संयम, धैर्य और सहयोग के माध्यम से महसूस होती है। हमें हमेशा अपने विचारों को पूरी तरह से संयमित रखना चाहिए और धैर्य से हर परिस्थिति का सामना करना चाहिए। जब हम सहयोग की शक्ति का उपयोग करते हैं तो हम अपने आसपास के लोगों के साथ एक संबंध बनाते हैं और समस्याओं का समाधान निकालते हैं। शांति बनाए रखने की शक्ति हमें अपने जीवन को एक सार्थक और संतुष्ट तरीके से जीने में मदद करती है। यह हमें स्वस्थ और सकारात्मक बनाती है और हमें हर परिस्थिति में सफलता की दिशा में ले जाती है। इसलिए शांति बनाए रखने की शक्ति को समझना और उसे अपनाना हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण, हाँ अवश्य। चलिए इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। एक उदाहरण, एक गांव में एक युवक नामक राम रहता था। राम बड़ा संयमी और शांत स्वभाव का धारण करता था। उसके जीवन में कई कठिनाइयां आईं, लेकिन वह हमेशा शांतिपूर्ण रहता था। वह अपने परिवार के साथ सम्मान से रहता था और उनके साथ हमेशा मदद करने के लिए तैयार रहता था। कठिनाई का सामना। एक दिन गांव में अचानक एक अट्टाह मिल आग लग गई। ये स्थिति बेहद चिंताजनक थी, क्योंकि उस अट्टाह मिल में कई लोग काम करते थे और उनका पूरा जीवन उस अट्टाह मिल पर निर्भर था।
सभी लोग बचाव के लिए असमंजस में थे, लेकिन राम शांत और संयमी बने रहे। संयम का प्रदर्शन। राम ने अपने समय को शांति और सहयोग में बिताया। उसने अपनी शांति की शक्ति का उपयोग करके लोगों को विश्वास और साहस दिखाया। वह उन्हें साथ मिलकर समस्या का समाधान निकालने में मदद किया। उसने लोगों को वायरस के बढ़ते खतरे के बारे में संज्ञान कराया और उन्हें सावधानी बरतने की सलाह दी। समाप्ति। धीरे धीरे लोगों का आत्मविश्वास बढ़ा और वे मिलकर इस कठिनाई का सामना करने में सफल रहे। इस घटना ने सिद्ध किया कि शांति और संयम की शक्ति हर समस्या का हल हो सकती है। राम की शांति और संयम की शक्ति ने उसे उसकी समस्याओं का सामना करने में मदद की और उसे एक सफल और सकारात्मक परिणाम प्राप्त किया। निष्कर्ष। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि शांति और संयम की शक्ति हर समस्या का समाधान हो सकता है। चाहे जीवन की कितनी भी मुश्किलें क्यों ना हों, हमें हमेशा शांतिपूर्ण रहना चाहिए और संयमी बने रहना चाहिए। इससे हम अपने आप को समर्थ और प्रभावी बनाए रखते हैं और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए समर्थ होते हैं। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।